कभी-कभी आप परवाह नहीं करते कि किसी के कहने से क्या हो गया, कोई हमें गलत कहेगा तो क्या हम गलत हो गए, ये सोचना तो ठीक है, लेकिन इसके कारण काम धंधे पर बुरा असर पड़ता है दर्शकों, और फिर आप कालसर्प योग को दोष देते हो। तो इसलिए समझिए इस बात को। अब बात समझने की ही आ रही है तो जरा मैरिज लाइफ को भी देख लें। यह कालसर्प योग आपके वैवाहिक जीवन से जुड़े हुए रिश्तों पर बहुत प्रभाव देता है। कहने का मतलब ये है दर्शकों, आपके वैवाहिक जीवन की शुरुआत में बिना बात के दिक्कतें पैदा करता रहता है, चाहे आपस में दोनों जीवन साथी के लिए पैदा ना हो, पर किसी तीसरे व्यक्ति के कारण। और ये तीसरा व्यक्ति हमेशा ही रहेगा आपके जीवन में, व्यक्ति बदलते रहेंगे लेकिन कहीं ना कहीं उनका इफेक्ट अपनी मैरिज लाइफ में ये कालसर्प योग देता रहता है। तो थोड़ा शांत रहना सीखो। कहने का मतलब वो जो क्वालिटी है ना मैनेजमेंट स्किल की, वो थोड़ा मैरिज लाइफ में भी लगा लो। यहाँ पर इतना ज़्यादा साफ-साफ क्यों बोलते हो? आपने तो हमेशा ही अपनों को नहीं बोला और आज जब नहीं बोलना तो इतना ज़्यादा बोल रहे हो, यानी मैरिड लाइफ में थोड़ा सा आप चुप नहीं रहते। वहाँ पर अपने जीवन साथी को कई बार बोल देते हो और थोड़ी सी बातें गड़बड़ा जाती हैं, उसके कारण संबंधों पर थोड़ा नहीं अधिक प्रभाव पड़ता है दर्शकों। और फिर बोलूँगा, जैसे अभी मैं आपको एक एग्जाम्पल दे रहा था ना कि किसी व्यक्ति ने आपके खिलाफ किसी के कान भरे, बिल्कुल ऐसा ही आपकी मैरिज लाइफ में हो जाता है। फिर आप अपने जीवन साथी को गलत बोल चुके होते हो, कोई और व्यक्ति आपके खिलाफ गलत इंप्रेशन बना देता है, तो मैरिज लाइफ तो खराब होगी ना दर्शकों। लेकिन एक कमाल की बात बताता हूँ, यही कालसर्प योग एक बड़ी ज़बरदस्त काबिलियत देता है कि आप काफ़ी स्पष्ट शब्दों में शांति से बैठ के भी बात कर सकते हो अपने लाइफ पार्टनर से। ध्यान तो आपको देना है, अगर आप वो बातें क्लैरिफाई कर दोगे ना तो बहुत बढ़िया हो जाएगा। और यहाँ मैं सही मायने में क्लैरिफाई करने को ही बोल रहा हूँ, क्योंकि आपकी कुंडली में मैरिज लाइफ को लेके ओवर कॉन्फिडेंट और अंडर कॉन्फिडेंट नहीं चलेगा, रिलेशनशिप चलेगा। यह कालसर्प योग जो इमोशंस आपके अंदर भर के रखता है ना, वो दिखाने का टाइम है मैरिज लाइफ में। सारी दुनिया को दिखाया और आज जीवन साथी को रिलेशनशिप नहीं दिखा रहे हो। समझो, बहुत ज़रूरी है। फिर आप इस कालसर्प योग के पॉजिटिव एंगल्स का इस्तेमाल करेंगे, यानी वैवाहिक जीवन में भी सुख, तन और मन और धन में एक संतुलन, और फिर मज़े करोगे। लेकिन जो बातें बताई हैं कितने लोगों को समझ में आई बता देना, क्योंकि कंट्रोल करना बड़ा मुश्किल होता है। आफ्टर ऑल कुलिक कालसर्प योग है। फिर भी बताइएगा कमेंट बॉक्स में किसने बदलाव किए, क्या उसके लाभ उसे मिले या जो पहले ही बदलाव कर चुके हैं। लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा वीडियो को दर्शकों। यहाँ तक बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।